mumbai indians और Rohit Sharma का ये IPL अब तक बेहद खराब रहा। फिर चाहे mumbai indians की जीत हो या फिर Rohit Sharma की शानदार पारी, फैंस दोनों ही देखने को तरस गए हैं। जी हाँ, हम ऐसा इसीलिए बोल रहे हैं क्योंकि इस IPL में mumbai indians जीत के लिए तरसती नजर आ रही है, तो वहीं Rohit Sharma का बल्ला भी अब तक शांत ही नजर आया। आपको बता दें, दिल्ली कैपिटल्स और mumbai indians के बीच आज IPL का छियालीसवां मुकाबला खेला जा रहा है, जिसमें दिल्ली ने टॉस जीता और पहले मुंबई को बल्लेबाजी के लिए न्योता दिया। mumbai indians की तरफ से क्विंटन डिकॉक और कप्तान Rohit Sharma पारी की शुरुआत करने मैदान पर उतरे। आते ही Rohit Sharma ने पहले तो मैच की पहली गेंद पर शानदार चौका लगा दिया और पूरे स्टेडियम में हंगामा मच गया। सब सोचने लगे कि आज Rohit Sharma मैदान में कुछ हंगामा मचाएंगे, शानदार बल्लेबाजी करेंगे, लेकिन मैच के दूसरे ओवर में ही Rohit Sharma छक्का लगाने के चक्कर में अपना विकेट गंवा बैठे। दरअसल गेंदबाजी पर थे Awesh Khan और सामने बल्लेबाजी पर थे हिटमैन Rohit Sharma. Awesh Khan ने जैसे ही अपने ओवर की आखिरी गेंद डाली, Rohit Sharma छक्का लगाने के चक्कर में कगिसो रबाडा को अपना कैच थमा बैठे और दस गेंदों में मात्र सात रन बनाकर पवेलियन चलते बने। पूरे स्टेडियम में सन्नाटा छा गया। ड्रेसिंग रूम में बैठे सभी खिलाड़ी Rohit के आउट होते ही मायूस हो गए, क्योंकि वो भी जानते हैं कि Rohit Sharma का विकेट उनकी टीम के लिए कितना महत्वपूर्ण है। फिलहाल देखना होगा कि आने वाले बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव और क्विंटन डिकॉक किस तरह की साझेदारी करते हैं और कैसा खेल दिखाते हैं। तो आप भी इस वीडियो को शेयर कीजिए और जुड़े रहिए Headlines Sports के साथ।